जय श्री कृष्णा, राधे राधे सभी को। आप सबके लिए ये एक सुंदर सी लीला है और बहुत सारे लोगों के लिए भी है जिन्हें स्वप्न लीलाओं पर यकीन है और कुछ को नहीं है तो उनके लिए भी ये लीला है। तो एक बार ज़रूर इस लीला को प्रभु की सुने, जिसे मैं पूर्ण न बताकर आपको उतना ही बताऊंगी जिसमें स्वयं प्रभु क्या बोलते हैं। ये एक बार की बात है कि श्याम सुंदर हमारे भगवान कृष्ण बहुत सुंदर सा श्रृंगार कर कर, सुंदर पीताम्बर पहनकर, रंगीन धातुओं से उन्होंने भांति भांति के अपने श्री अंग पर आकृतियाँ बनाकर खूब सज धज कर निकुंज में जाते हैं। तभी वहाँ पर उन्हें एक किंकरी सखी जो है विराजमान मिलती है, मतलब बैठी हुई मिलती है। अब मैं आपको बता देती हूँ ये किंकरी सखी और ये क्या है। एक्चुअली राधा रानी जी की सेवा में बहुत प्रकार की जो सखियाँ हैं वो उनकी सेवा में लगी होती हैं, जिनमें से कुछ किंकरी सखी हैं, कुछ मंजरी और कुछ सहचरी। ये सब सखियाँ जो हैं उनके यूथ हैं, ठीक है। तो जैसे ही श्री कृष्ण जो है निकुंज में जाते हैं और वहाँ पर उनको एक किंकरी सखी जो है गोपी, यानी जिन्हें आप गोपी भी बोल सकते हैं, गोपी जो है निकुंज में बैठी हुई हैं। तो कन्हैया क्या करते हैं कि उनके पास जो है चले जाते हैं। अब भगवान का अभिप्राय क्या था वो भी मैं आपको बता देती हूँ। भगवान का अभिप्राय ये था कि मैंने इतना सुंदर श्रृंगार किया है, मैं इतनी तरीके से सजा हूँ, तो मैं ज़रूर इस गोपी को मेरा रूप दिखाऊंगा और वो मेरे इस रूप की बहुत बहुत ज़्यादा प्रशंसा करेगी। तो प्रभु जैसे ही गोपी के पास जाते हैं तो गोपी भगवान कृष्ण को जो है भांप लेती हैं, मतलब साइड से देख लेती हैं और देखते ही वो एक घूंघट, मतलब एक बिलांद का बिलांद का या एक हाथ का घूंघट जो है निकाल लेती है और वो भगवान कृष्ण को कहने लगती हैं, खबरदार खबरदार श्याम सुंदर जो मेरे पास आए और मेरे धर्म को भ्रष्ट करने की कोशिश की। तो भगवान जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। कृष्ण जी सोचने लग गए, अरे! तो भगवान बोलते हैं कि हे गोपी, तुम ये क्या कह रही हो? सभी धर्मों का, कर्मों का फल और सार मेरा दर्शन ही है। प्रभु बोलते हैं आगे कि देखो, योगी यति हजारों वर्ष तप करते हैं, ध्यान करते हैं, फिर भी मैं उनको दर्शन तो क्या, ध्यान में भी उनके नहीं आता हूँ। और मैं तुम्हें स्वयं चलकर दर्शन कराने आ, आ गया हूँ और तुम कहती हो कि मेरा धर्म भ्रष्ट ना हो। तो गोपी बोलती है कि देखो श्याम सुंदर, तुम हमारे आराध्य नहीं हो, हमारी आराध्या राधा रानी जी हैं। ये लीला काफ़ी लंबी है और ये लीला भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। इसमें जो ये जो मैंने जो वाक्य या इस लीला के कुछ अंश आपको इसलिए बताए हैं कि ये सत्य है कि प्रभु के दर्शन मात्र के लिए न जाने कितने योगी कितने कितने हज़ारों वर्षों के तप करते हैं। भगवान स्वयं कहते हैं कि मैं उनको दर्शन तो छोड़ो, मैं उनके ध्यान तक में नहीं आता। मैं उनको लीलाएँ दिखाना तो बहुत दूर की चीज़ है, वो मेरे विग्रह तक के दर्शन नहीं कर पाते हैं, जिन विग्रह के साथ हम सुबह से लेकर रात तक रहते हैं। तो ये आ, समझ आ पाना सभी के बस की बात नहीं है। हमारे लिए ये बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पर ये इसका थोड़ा सा मेरा क्लैरिफाई करना इसलिए ज़रूरी है कि आप किसी पर यकीन करें ना करें, प्रभु पर यकीन ज़रूर करें। मैं कहती हूँ प्रभु की कही हुई, या बहुत से लोग लोगों का सोच होती है कि अरे पता नहीं ये प्रभु की बात गलत होगी या नहीं होगी। आपको इस बात से क्या फ़र्क पड़ता है? आप अपने धर्म और प्रभु को सत्य मानिए, बाकी सबको झूठ मानिए। प्रभु सत्य ही होते हैं, चाहे वो किसी भी रूप में आपके समक्ष हों। और जो रियल भक्त होंगे उन्हें तो हर चीज़ में जी भक्ति नज़र आती है, हर चीज़ में अच्छाई और सच्चाई नज़र आती है। राधे राधे।